Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। आज की वीडियो मैं लेकर के आई हूँ makeup tutorial. जी हाँ, आज मैं मेकअप लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए, वो भी bakra-eid makeup look. और इस लुक को क्रिएट करने में इंटरेस्टेड होंगे तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा और वीडियो पसंद आएगी तो please like share and subscribe ज़रूर से कर दीजिएगा। सॉरी, सब्सक्राइब तो आप लोग कर चुके होंगे, जो भी मेरे चैनल पर न्यू है वो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा और प्लीज़ यार वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखें। सो, इस लुक को मैं कैसे क्रिएट की हूँ, इस लुक को देखने के लिए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So let's get started. So सबसे पहले मैं अपने स्किन केयर रूटीन फॉलो करूँगी, जिसके लिए मैं यहाँ पास गुड वाइब्स का टोनर अपने फेस पर स्प्रे कर दी हूँ और इस फिंगर की हेल्प से टैप टैप कर ले रही हूँ। देन मैं अप्लाई करूँगी सीरम। गुड वाइब्स का ये सीरम है, रोज़ हिप सीरम। आपको जो सीरम सूट करता है वो यूज़ करें। ये वैसे ये सीरम भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छा मैं कहूँ तो आप इसे यूज़ करके ज़रूर से देखें। और इसे मैं फ्यू ड्रॉप्स में लेकर के अपने पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ अपने फिंगर की हेल्प से। इससे हमारा फेस अच्छे से मॉइस्चराइज भी हो जाएगा और काफ़ी ग्लो करता है हमारा फेस। देन मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पास सनस्क्रीन लोशन, क्योंकि गर्मी का टाइम है और हमें दिन में मेकअप करना है, तो इसके लिए हम सनस्क्रीन लोशन अप्लाई कर लेंगे अपने फेस पर, नेक एरिया, हैंड पर और अपनी ईयर पर भी, सब जगह इसे हम अप्लाई कर लेंगे। और इसे मैं फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर ले रही हूँ अपने पूरे फेस पर अच्छे से। सनस्क्रीन लोशन को स्किप मत कीजिएगा, ये बहुत ज़रूरी है, तो इसे ज़रूर से अप्लाई करें। देन मैं अपने फेस पर अप्लाई करूँगी ये, आप सोच रहे होंगे ये क्या है, तो ये है एलोवेरा जेल, जो कि मुझे पर्पल से फ्री में मिला था। कुछ मैं बाई की थी तो उसमें मुझे ये प्रोडक्ट फ्री में मिले थे और इसे मैं एज अ प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। इसे मैं अपने फिंगर पर लेकर के फ्यू अमाउंट में और इसे अपने पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी और इसे थोड़ा सा मैं नेक एरिया वगैरह पे भी अप्लाई करूँगी, अपने ईयर पर भी, इन सब जगह इसे मैं अच्छे से अप्लाई कर ले रही हूँ। और देन मैं अप्लाई कर लूँगी अपने फेस पर फाउंडेशन। तो फाउंडेशन मैं कलर एसेंस का ली हूँ, आपको जो भी सूट करता है आप बोले, कोई ज़रूरी नहीं कि जो मैं यूज़ कर रही हूँ वही यूज़ करें। और इसे अच्छे से डॉट डॉट करके मैं अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लूँगी और अपने नेक एरिया, अपने ईयर पर, सब जगह पहले मैं डॉट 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 करके इसे अप्लाई कर ले रही हूँ। देन मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, सॉरी वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अपने पूरे फेस पर इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। और ब्लेंडिंग हमें ज़रूरी होता है तो इसे अच्छे से करें। ब्लेंडिंग जितना हो सके उतना ब्लेंडिंग में टाइम लें, जितना ब्लेंड कीजिएगा उतना अच्छे से आपका फेस ग्लो करेगा और कोई भी हार्श लाइन वगैरह नहीं दिखेगी और अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा, तो काफ़ी अच्छा makeup look आता है। और इसे मैं हर जगह जहाँ जहाँ मैं लगाई थी, ईयर, नेक एरिया, फेस, सब जगह इसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी।
देन मैं अप्लाई कर रही हूँ कलर करेक्टर और इसे मैं अपने आईलिड पर अप्लाई की हूँ पहले और इसे वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे डैप डैप करते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी और फिर मैं इसे अपने पूरे फेस पर भी अप्लाई करूँगी। और <laughs> यहाँ पास आप देख रहे होंगे मेरे पास कलर करेक्टर जो है वो ख़त्म हो चुका है, तो मैं इसे फिंगर की हेल्प से ही निकाल रही हूँ। ये स्टिक था तो ये काफ़ी ख़त्म हो चुका है, अंदर में काफ़ी है ये, लेकिन स्टिक अब नहीं निकल पा रही है, इतना ख़त्म हो चुका है। तो मैं इसे फिंगर की हेल्प से जहाँ जहाँ मुझे अप्लाई करना है, मुझे जहाँ जहाँ ज़रूरत है वहाँ वहाँ मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। और फिर इसे वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे डैप डैप करते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। देन मैं अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पास क्या अप्लाई कर रही हूँ आप लोग को देख के पता ही चल रहा होगा मैं क्या अप्लाई कर रही हूँ। तो जी हाँ, मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पास कंसीलर और इसे जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत है वहाँ वहाँ मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। अंडर आइज़ एरिया, आईलिड वगैरह और नोज़ ब्रिज, चिन, ये सब जहाँ जगह जगह मतलब कि मुझे जहाँ जहाँ ज़रूरत है वहाँ वहाँ मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। और वेट ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे फिर से डैप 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 करते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। देन मैं अपना आईब्रो बना लूँगी। तो यहाँ पास मैं आईब्रो पेंसिल ली हूँ और ये ब्राउन पेंसिल है। अगर आपको ब्लैक सूट करता है तो ब्लैक भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप पाउडर के हेल्प से बनाना चाहते हैं अपने आईब्रो तो उसे भी बना सकते हैं, या बहुत लोग इसे जेल लाइनर से भी बनाते हैं। तो आप जैसे बनाना चाहती हैं वैसे बना सकती हैं। मैं यहाँ पास आईब्रो पेंसिल ली हूँ और उसी से बना रही हूँ। देन मैं अपने आईब्रो को कोम करते हुए अच्छे से सेट कर लूँगी और फिर हम इसे क्या करेंगे, इसे हम कर लेंगे शार्प। एक शार्प लुक देने के लिए हम क्या करेंगे, इसे आईब्रो के नीचे और थोड़ा सा ऊपर फोरहेड के पास आईब्रो के क्लोज क्लोज कंसीलर अप्लाई करेंगे और इसे अच्छे से आईब्रो को शार्प लुक दे देंगे, जो कि काफ़ी प्यारा लगता है। आईब्रो पेंसिल का बहुत ज़्यादा हमें यूज़ नहीं करना है, ऐसा भी नहीं यूज़ करना है कि ये फॉल्स लगे, बिल्कुल नेचुरल सा लुक देने के लिए हम बस हल्का से ही इसे अप्लाई करेंगे। और यहाँ आईब्रो को हमने शार्प लुक दे दिया है। देन मैं अप्लाई कर लूँगी आई शेडो। सबसे पहले हम यहाँ पर वाइट आई शेडो अप्लाई करेंगे पाउडर की तरह। इसे हम दोनों आईलिड पर अच्छे से ब्लेंड करते हुए ब्लेंडिंग ब्रश से अप्लाई कर लेंगे।
देन मैं अपने आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ ये ऑरेंज शेड में लिपस्टिक और इसे दोनों आईलिड पर अपने फिंगर की हेल्प से अप्लाई कर लूँगी। देन मैं इसे ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर कर लूँगी जब तक कि मुझे एक अच्छा सा प्यारा सा कलर ना आ जाए मेरे पसंद के हिसाब से। तो इसे मैं अच्छे से ब्लेंड करती जाऊँगी और एक प्यारा सा शेड आ जाएगा, बहुत ही प्यारा सा। और मेरे पास जो मैं वाइट कलर की कुर्ती वेयर की हूँ और वाइट और उसमें ऑरेंज से वर्क है। सो जिस कलर से वर्क है उस टाइप के कलर में मेरे पास आई शेडो नहीं था, इसलिए मैं लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। और लिपस्टिक से कभी आई शेडो अप्लाई करके ज़रूर से देखिएगा, बहुत प्यारा लुक आता है। देन मैं यहाँ पर लाइट ऑरेंज शेड है और इसे मैं आउटर वी से लेते हुए इसे पूरे आईलिड पर अच्छे से ब्लेंड करते हुए इसे अप्लाई कर लूँगी। दोनों आईलिड पर मैं इसे अप्लाई करूँगी। दोनों आईलिड पर मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करते हुए अप्लाई कर ली हूँ और फिर मैं कट क्रीज़ बना लूँगी, हाफ़ कट क्रीज़। इसके लिए मैं कंसीलर ली हूँ और इसे मैं ब्रश की हेल्प से आप चाहें तो बना सकती हैं। मैं इसे इसमें जो एप्लीकेटर आता है उसी की हेल्प से ही बना ले रही हूँ। अगर आपको इससे दिक्कत लगे तो आप इसे ब्रश की हेल्प से भी बना सकती हैं, फ्लैट ब्रश की हेल्प से। मैं हाफ़ कट क्रीज़ बना लूँगी और इसे बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं करना है कंसीलर को कि ड्राई होने में टाइम लगे, बस पतला सा ही लगाना है। देन मैं यहाँ पास ऑरेंज शेड है, ये लाइट ऑरेंज, इसे मैं लूँगी और इसे फिंगर की हेल्प से इसे रखते जाऊँगी अपने। इसे मैं ब्लेंड नहीं करूँगी, बस इस तरह से कर रही हूँ कि ये बस हल्का हल्का सा आ, मेरे आईलिड सॉरी कट क्रीज पर अप्लाई हो रहा है। बहुत ही प्यारा लुक देगा इससे। इसी तरह मैं अपने दोनों आईलिड पर अप्लाई कर लूँगी जो मैं बनाई हूँ cut crease, half cut crease, उसी पर मैं इसे अप्लाई करूँगी। देन मैं अपने आउटर वी पर अप्लाई करूँगी ये ब्लैक आई शेडो से, काफ़ी प्यारा लुक देगा और बोल्ड आइज़ भी <laughs> लगेगी इससे। तो इससे मैं अपने आउटर वी पर अप्लाई कर रही हूँ और इसे मैं ब्लेंड करते हुए अच्छे से अप्लाई करूँगी। ये देखिए मैं एक साइड लगाई हूँ अपने, कितना प्यारा लग रहा है। अभी मैं एक ही अपने आईलिड पर अप्लाई की हूँ आउटर वी पर। देन मैं इसे अपने दूसरे आइज़ पर भी अप्लाई कर लूँगी और इसी तरह मैं इसे ब्लेंड करते हुए अपने आउटर वी पर अप्लाई करूँगी।
Then मैं यहाँ पास फिर से ये ऑरेंज शेड ली हूँ, लाइट ऑरेंज, और इसे मैं अपने आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ ताकि कोई हार्श लाइन वगैरह ना दिखे। और काफ़ी आई शेडो का कलर काफ़ी प्यारा आया है, बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है ये। इसी तरह मैं अपने दोनों आईलिड पर अप्लाई कर लूँगी। Then मैं यहाँ पास थोड़ा सा शार्प लुक देने के लिए flat brush, sorry angular brush में लेकर के कंसीलर इसे बस आउटर we के क्लोज क्लोज नीचे साइड से इसे अप्लाई कर ले रही हूँ। Then मैं अपने पूरे फेस पर कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आप लूज़ पाउडर का यूज़ करना चाहती हैं तो वो भी कर सकती हैं। मैं इसे ईयर, नेक एरिया सब जगह अप्लाई कर ली हूँ। Then मैं अपने फेस को कर लूँगी कॉन्टोर। इसके लिए मैं यहाँ पास ब्रश की हेल्प से कर रही हूँ और कॉन्टोरिंग पाउडर ली हूँ। अगर आप स्टिक यूज़ करना चाहती हैं तो स्टिक से भी यूज़ कर सकती हैं। इसी तरह मैं अपने फेस को कॉन्टोर कर लूँगी। इससे फेस की कटिंग काफ़ी अच्छी आती है और बहुत ही प्यारा लुक आता है इससे। तो कॉन्टोरिंग ज़रूर से करें, बहुत ही अच्छा लुक देता है। सो, मैं अपने दोनों चिक्स के साइड <laughs> सॉरी मैं अपने दोनों साइड ऐसे अच्छे से अप्लाई कर ले रही हूँ। और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इसे नहीं ली हूँ, मैं हल्का सा ही लेकर इसे कॉन्टोर कर रही हूँ। Then मैं अपने नोज़ को कर लूँगी कॉन्टोर। इसके लिए मैं यहाँ पर छोटू वाला ब्रश ली हूँ और इसे मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। नोज़ को कर लूँगी मैं अपने कॉन्टोर और इसे बहुत ही पतला लगेगा मेरा नोज़ और बहुत ही प्यारा लुक देगा। ब्रश की हेल्प से मैं इसे अप्लाई करके इसे मैं ब्लेंड कर कर रही हूँ अपनी फिंगर की हेल्प से। और ये देखिए यहाँ पास हमारा नोज़ भी हो गया अच्छे से कॉन्टोर। Then मैं अपने फोरहेड को कॉन्टोर कर लूँगी और फिर मैं अपने जॉ लाइन को भी कॉन्टोर कर लूँगी। फोरहेड हमारा अच्छे से कॉन्टोर हो चुका है और फिर मैं इसे अपनी जॉ लाइन को कॉन्टोर कर रही हूँ।
अपनी जॉ लाइन को भी मैं कंटूर कर रही हूँ और कॉन्टूरिंग में बहुत ही कम पाउडर यूज़ कर रही हूँ। लाइट सा मैं कंटूर कर रही हूँ अपने फेस को, अपनी जॉ लाइन को, अपने नोज़ ब्रिज को बहुत ही लाइट में कंटूर कर रही हूँ।
और यहाँ हमारा कॉन्टोरिंग का काम हो गया ख़त्म। Then मैं अपने फेस पर अप्लाई करूँगी ब्लशर। तो ब्लशर के लिए भी मैं फिर से ले ली ये ऑरेंज शेड में लिपस्टिक और इसे मैं स्माइल करते हुए अपने एप्पल ऑफ चिक पर इसे अप्लाई कर लूँगी। और फिर मैं इसे फिंगर की हेल्प से ब्लेंड, ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से नहीं, फिंगर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। बहुत ही प्यारा और नेचुरल सा लुक देगा ये। और फिर मैं इसके ऊपर हल्का सा कॉम्पैक्ट पाउडर जो है वो ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर लूँगी।
और जो मेरे फिंगर में हल्का सा था उसे मैं अपने चे सॉरी अपने चेन पर अप्लाई कर ली हूँ और नोज़ पर अप्लाई कर ली हूँ। Then मैं अपने फेस को कर लूँगी हाईलाइट। इसके लिए मैं वेट एंड वाइल्ड का हाईलाइटिंग पाउडर ली हूँ। सबसे पहले मैं अपने नोज़ ब्रिज को कर ले रही हूँ हाईलाइट। और नोज़ देखिए मेरा कितना पतला लग रहा है। क्यूपिड बोन अपने चिक को हाईलाइट कर लूँगी, अपने ब्रो बोन को हाईलाइट कर लूँगी, चिन को हाईलाइट कर लूँगी, अपने फॉरहेड के को भी हाईलाइट कर लूँगी। जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत महसूस होगी मैं वहाँ वहाँ हाईलाइट कर लूँगी, जहाँ जहाँ हाईलाइटिंग ज़रूरी है। सब जगह मैं इसे अच्छे से हाईलाइट कर ले रही हूँ और फिर ये बहुत ही अच्छा लुक देगा, बहुत ही प्यारा सा। और इसे मैं ब्रश की हेल्प से नहीं कर रही हूँ, इसे मैं कर रही हूँ अपने फिंगर की हेल्प से। सो, यहाँ हाईलाइटिंग का काम हो गया ख़त्म। Then मैं अपने मेकअप फिक्स कर लूँगी। इसके लिए मैं यहाँ पर ब्लू हेवन का मेकअप फिक्सर स्प्रे ली हूँ और इसे अच्छे से पूरे फेस पर अपने स्प्रे कर दी हूँ और फिर मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे ड्राई कर ले रही हूँ। इसका एक्स्ट्रा जो भी मेरे फेस पर आ गया था। Then मैं अपने लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज अप्लाई करूँगी आई शेडो। इसके लिए मैं यहाँ पास लाइट ऑरेंज शेड में आई शेडो ली हूँ। सबसे पहले मैं इसे अप्लाई कर लूँगी अपने लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज। Then मैं अप्लाई कर लूँगी ब्लैक आई शेडो और इसे मैं अपनी लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज अप्लाई करूँगी क्योंकि मैं काजल का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आप काजल का यूज़ कीजिएगा तो कर कर लीजिएगा, लेकिन इसे ज़्यादा प्यारा लुक दे रहा था इसलिए मैं काजल का यूज़ नहीं की हूँ और black eye shadow lower lash line पर अप्लाई की हूँ। और मैं ऑफ कैमरा अप्लाई कर चुकी हूँ यहाँ पास आईलाइनर जो कि लिक्विड लाइनर है। अगर आप जेल लाइनर का यूज़ करना चाहती हैं तो जेल लाइनर भी यूज़ कर सकती हैं।
Then मैं अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर लूँगी क्योंकि मैं लाइनर अप्लाई नहीं की हुई थी और लाइनर मैं लिक्विड लाइनर अप्लाई की हूँ एलियटीन का। आप चाहें तो जेल लाइनर भी अप्लाई कर सकती हैं। और ऑफ कैमरा मैं अप्लाई कर ली हूँ फॉल्स आई मस्कारा। मस्कारा मैं मेबलिन का यूज़ की हूँ। Then मैं अपने लिप को कर लूँगी आउटलाइन और इसके लिए मैं यहाँ पास ऑरेंज शेड में ये लिप लाइनर ली हूँ और इसे अच्छे से अपने लिप को आउटलाइन कर ली हूँ। और फिर से ये यहाँ पास मैं यहाँ ली हूँ लिपस्टिक ऑरेंज शेड में और ये एलिटीन का लिपस्टिक है और एक लिपस्टिक को मैं तीन तरह से यूज़ की हूँ as a blusher, as a eye shadow और लिपस्टिक तो ये है ही। और ये है मेरा फाइनल makeup look जो कि बहुत ही प्यारा क्रिएट हुआ है। और मैं बस अपने हेयर को क्लच कर ली हूँ, फ्रंट मेरा कटिंग है और कुर्ती मैं पहले से वेयर कर चुकी थी और वाइट में कुर्ती है और एम्ब्रॉयडरी वर्क है इसमें पिंक और ऑरेंज से। और क्रिस्टल का मैं यहाँ पास इयरिंग्स वेयर की हूँ, छोटू से इयरिंग्स है ये, टॉप्स है ये, जो कि बहुत ही प्यारा लुक दे रहा है और फाइनल लुक है ये मेरा। अगर आज की वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा फैमिली फ्रेंड्स नेबर्स के साथ। चैनल पर मेरे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन हिट कर दीजिएगा, उससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। और प्लीज़ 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 आप लोग जो भी रिक्वेस्टेड वीडियो प्लीज़ रिक्वेस्ट करके ज़रूर से बताएँ। और आप लोग मेरे मेकअप वीडियो को भी ज़रूर से वॉच किया करें। मेकअप वीडियो में मेरे उतने व्यूज़ नहीं आते हैं, ज़्यादा व्यूज़ मेरे चैलेंजिंग वीडियो पर रहते हैं। तो आप लोग मेरे मेकअप वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वॉच करें। मेकअप मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं मेकअप वीडियो भी आप लोगों के साथ ज़रूर से शेयर करती हूँ और आगे भी इंशाल्लाह शेयर करती जाऊँगी। और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर मिलूँगी आप लोगों के साथ, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, Bakra-eid मुबारक हो आप सभी लोगों को।